रेजिडेंट महिला डॉक्टर अकेली थी। उसने देखा, हॉस्पिटल के पीछे गया, दारू की बोतल निकाला और चुस्की लेने लगा। साथ ही मोबाइल निकाला और फिर गंदी फिल्म लगाकर देखने लगा। नीयत उसकी वहीं से खराब हो गई। उसके भीतर का शैतान धीरे धीरे जागने लगा। जैसे जैसे शराब का नशा चढ़ने लगा वैसे ही वैसे काम वासना उसकी आंखों में लाल लाल डोरे दिखने लगे। प्लान बनाने लगा। अब तो भोर का समय हो चला है, सभी झपकियां ले रहे हैं, जो भी ड्यूटी पर है वह लोग भी अब सोने के मूड में हैं। महिला डॉक्टर अकेली थी। पाँच साल का एमबीबीएस का कोर्स उसने पूरा कर लिया था। अब प्रशिक्षु चिकित्सक के रूप में वह शुमार हो गई थी, यानी रेजिडेंट डॉक्टर। वह हॉस्पिटल था RG Kar medical college Kolkata, seminar hall जिधर महिला डॉक्टर थी। हॉस्पिटल के पीछे वाले भाग में गंदी गंदी फिल्में देखा, शराब पिया और फिर उधर ही चल दिया। वैसे सेमिनार हॉल की तरफ कई लोग गए थे, पांच छह लोग, लेकिन उसमें जाने वाला एक आरोपी भी था। संभवतः यह साइको हो सकता है। मेडिकल परीक्षण में जो सामने बातें आई है वह काफ़ी चौंकाने वाली है। दोस्तों, हम आपको ले चलते हैं ममता बनर्जी के कोलकाता में, जहां वह स्वयं रहती हैं, राजधानी भी है और वहीं का यह हाल है। महिला चिकित्सक अकेली थी, युवा थी, अभी प्रशिक्षु थी और उधर ही जाता है आरोपी संजय रॉय। पहुंचता है और लोग भी जाते हैं, लेकिन जब पुलिस ने सीसी फुटेज में देखा तो वह ईयरफोन लगाया हुआ था। अन्य लोग जो कुछ समय के अंतराल में गए रात को, वह ईयरफोन नहीं लगाए थे। नंबर एक। नंबर दो, चार बजे भोर में वह सेमिनार हॉल की तरफ जाते हुए दिखा देखा जाता है और चार पैंतालीस तक वापस आ जाता है। कुल मिलाकर के पैंतालीस मिनट की यह घटना है आने जाने और अंजाम देने में। जो प्रथम दृष्टया अंत परीक्षण की रिपोर्ट आई है, यानी महिला डॉक्टर लड़ती है अपनी जान बचाने के लिए, पूरी शक्ति से वह सामना करती है, लेकिन अंततः टूट जाती है।
दारू पीने, अश्लील फिल्म देखने के बाद वह पहुंचता है और फिर महिला के साथ सेमिनार हॉल में बदतमीजी शुरू करता है। लड़ती है वह, अंततः जीत नहीं पाती है, उसकी जीवन लीला यह समाप्त कर देता है तथा अपना मुंह काला भी करता है। मेडिकल परीक्षण में संभवतः यह भी रिपोर्ट आई है कि पहले उसने जीवन <coughs> जीवन लीला समाप्त किया, उसके बाद उसकी पार्थिव शरीर के साथ अपना मुंह काला किया। अभी अंतिम रिपोर्ट आना बाकी है, जिसके बाद तय होगा। दोस्तों, पकड़ा कैसे गया? जैसा कि हमने बताया, अन्य लोगों ने ईयरफोन नहीं लिया था, वो ईयरफोन लगाया हुआ था। जब आया तो उसके पास ईयरफोन नहीं था, वीडियो फुटेज में देखा गया। और जब सारे आरोपियों को बुला करके देखा गया, पुलिस ने परीक्षण किया और उस ईयरफोन से सभी की मोबाइल कनेक्ट कराई गई तो किसी में वह कनेक्ट नहीं हुआ, इसके ब्लूटूथ से वह कनेक्ट हो जाता है, यानी आरोपी वही था। अब एक बात यह समझ से परे है कि क्या अकेले उसने इस घटना को अंजाम दिया है? कुछ खून के धब्बे धोया भी है वह। जब अपने घर पकड़ा जाता है, वैसे घटना को अंजाम देने के बाद यह आराम से हॉस्पिटल में सो जाता है एक तरफ, और ऐसे लगा जैसे कुछ हुआ ही ना हो। पुलिस संजय राय को पकड़ती है और फिर वह कबूल भी करता है कि हमने ऐसा किया है। लेकिन क्या एक युवा महिला चिकित्सक के साथ अकेले शराब के नशे में धुत व्यक्ति जिसके कदम लड़खड़ा रहे हों, क्या इस अकेले उस महिला को परास्त करके उसकी जीवन लीला समाप्त कर देगा? उसके साथ गंदी हरकत करने के अलावा अपना मुंह काला भी करेगा? ऐसा क्या संभव हो सकता है? असंभव कुछ भी नहीं है, हो सकता है, लेकिन पुलिस इस पर भी परीक्षण कर रही है। अब क्या कहा है ममता दीदी ने? ममता दीदी ने कहा है हम बहुत मर्माहत है, महिला चिकित्सक के साथ जो हुआ है यह कल्पना भी नहीं की जा सकती और इससे हम इतने दुखी हैं, हम सीबीआई जांच कराने के लिए भी तैयार हैं और जो भी हम जैसे चाहें वैसे। इधर central health care protection act लागू करने के लिए पूरे देश में रेजिडेंट्स डॉक्टरों की आज हड़ताल है। यह मामला कोलकाता का है, लेकिन पूरे देश के जो डॉक्टर हैं, अभी रेजिडेंट डॉक्टर कौन होते हैं? यह स्नातकोत्तर का प्रशिक्षण लेते हैं, यानी इनका एमबीबीएस पूरा हो जाता है, यह प्रशिक्षु डॉक्टर कहे जाते हैं। परा परास्नातक की डिग्री लेते हैं यह एमबीबीएस के बाद। तो पूरे देश में इनकी बड़ी संख्या है। यद्यपि इन्होंने ढील दिया है या कहा है कि हम इमरजेंसी सेवाओं को ठप नहीं करेंगे, लेकिन अपनी मांगों को लेकर के हम पूरे देश में हड़ताल करेंगे। पूरे देश की राज्य सरकारों ने इन्हें कहा है कि किसी तरह से किसी तरह कि इनके साथ कोई दुर्व्यवहार पुलिस न करे, सदाशयता का परिचय दिया जाए और सभी ने कहा है कि हम डॉक्टरों के साथ हैं। एक घटना आपने देखा था हैदराबाद में महिला चिकित्सक के साथ हैवानियत की पराकाष्ठा पर पहुंचे, पूरे देश को हिला दिया था। ऐसी घटनाएं आती हैं, कुछ दिनों तक चर्चा में रहती हैं, फिर उसे लोग भूल जाते हैं। मैं उसका स्मरण कराना चाहूँगा कि उस घटना में पुलिस ने सीन क्रिएट कराने के लिए उन्हें ले गई थी और वहीं फिर दिखाया था कि हथियार छीन करके यह भाग रहे थे और पुलिस ने उनका काम तमाम कर दिया था। तो यह है बीएनएस, भारतीय न्याय संहिता की धारा जो 2023 बना है, उसमें धारा चौंसठ जो मुंह काला करने का है, जबरन, और 103 है जो जीवन लीला समाप्त करने का है। अन्य धाराएं लगाई गई हैं उस आरोपी पर। आरोपी क्या अकेले था अथवा उसके साथ और लोग भी थे, पुलिस इसकी तहकीकात कर रही है। कुल मिलाकर के जो घटना हुई है यह काफ़ी निंदनीय है, यह नीचता की पराकाष्ठा है और यह जिस तरह की घटना हुई है यह कल्पना से परे है। ऐसे जो साइको किलर हैं, इस प्रकार के मानसिक अपराधी हैं, इनसे सावधान रहने की आवश्यकता है। ये आपके गांव में भी हो सकते हैं, आपके मोहल्ले में हो सकते हैं, आपके शहर में हो सकते हैं, आपके परिवार में और अगल-बगल भी हो सकते हैं। ऐसे मानसिक अपराधी किसी न किसी साइको से ग्रसित हैं और किसी भी तरह की घटना को अंजाम दे सकते हैं। यह एक तरह से पागलों की श्रेणी में रखे जाते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे। आज पूरे देश में रेजिडेंट डॉक्टरों की हड़ताल है और आप यदि इमरजेंसी में जाएंगे तो आपको सेवाएं ज़रूर मिलेंगी, लेकिन ऐसे अगर आप जा रहे हों तो एक दो दिन आप रुक करके ही जाइए या फिर फ़ोन करके पता कर लीजिए कि आपके हॉस्पिटल में क्या स्थिति है। दोस्तों, ब्रजभूषण दुबे का विनम्रता के साथ सादर नमस्कार।